हेलो, मैं सौरभ लोधी। इस वीडियो को देखने सुनने वालों का प्रणाम, सत श्री अकाल, नमस्ते और जय श्री राम। इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड की अंकिता के बारे में, जिसके हत्या इस्लामवादियों ने, दीनी तालीम प्राप्त विद्यार्थियों ने उसके ही घर में सोते वक्त उसके ऊपर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। झारखंड मुक्ति मोर्चा हेमंत सोरेन सरकार की नेतृत्व, हेमंत सोरेन के सरकार में चलने वाली एक सेक्युलर सरकार के बारे में, उस सरकार, उस राज्य में जो इस्लामिस्ट गिरोह है, जो न्याय व्यवस्था, कानून व्यवस्था में बैठा है और जिसका हमेशा एक प्रयास रहता है कि हिंदू पीड़ितों को इस्लामिस्टों के खिलाफ कभी भी न्याय ना मिल पाए, उसके बारे में, और भारत के सेक्युलर दानव सरियावादी कार्यकर्ताओं के बारे में, लुटे पिटे झोन के दलाल पत्थरकारों के बारे में बात करेंगे। तेईस अगस्त, तेईस अगस्त 2022 के दिन अंकिता के ऊपर शाहरुख हुसैन और उसके साथी छोटू खान ने, अंकिता जब अपने घर में सो रही थी, सुबह चार या पाँच बजे के बीच में उसके घर की खिड़की का शीशा तोड़कर उसके ऊपर पेट्रोल छिड़क कर उसके ऊपर आग लगा दी। अब इस घटना की जानकारी राष्ट्रीय मीडिया में तब आती है जब अंकिता सिंह अपना बयान दर्ज करवा देती है, अस्पताल में उसकी डेथ हो जाती है। ये वास्तविकता है कि जहां हिंदू पीड़ित है वहां सेक्युलरिज्म के नाम पर, गंगा जमुनी तहजीब के नाम पर, कम्युनल हार्मनी के नाम पर उन अपराधों को दबाया जाता है जहां मुस्लिम दीनी तालीम प्राप्त करने वाले या कुरान के विद्यार्थी, मोहम्मद में यकीन रखने वाले ईमान के पक्के मुसलमान अपराधी के तौर पर शामिल होते हैं या अपराधी होते ही हैं, वहाँ पर हिंदुओं की जान, माल, इज्जत से संबंधित अपराध राष्ट्रीय समाचार नहीं बनता। अब यहाँ पर सिर्फ एक पॉजिटिव चीज़ है कि बीजेपी की सरकार जिस तरह से भी काम कर रही है केंद्र में या राज्यों में, एक उसका परिणाम है कि दुमका में अंकिता सिंह की इस्लामिस्टों के द्वारा की गई हत्या राष्ट्रीय समाचार, राष्ट्रीय डिबेट का हिस्सा बन गई। यदि एक केंद्र में ढोंगरेस इस्लामिस्टों की, सेक्युलरों की सरकार होती, लिबरलों की सरकार होती, तो हजारों अंकिता मर जाती, झारखंड पूरा इस्लामिक स्टेट भी बन जाता।
यहाँ तक कि झारखंड भारत से अलग भी हो जाता तो अभी उसका समाचार राष्ट्रीय सम, फलक पर कभी आता ही नहीं। ये सिर्फ बीजेपी की सरकार केंद्र में है, इसलिए हिंदुओं के फेवर में उठने वाली आवाज़ को राष्ट्रीय मंच पर जगह मिलती है। हिंदुओं के खिलाफ होने वाले अत्याचारों को, अपराधों को राष्ट्रीय डिबेट का हिस्सा बना लिया जाता है। यदि कई हिंदुओं को ये बात पसंद नहीं आएगी, वो बातें मानने को तैयार नहीं होंगे, तो मैं उनसे कहूँगा या तो 2014 के पहले की घटनाएं देख लीजिए या तो खुद के परिवार के साथ में ऐसी घटना होने का इंतज़ार कीजिए। चलो अब बात करते हैं 23 अगस्त को जब अंकिता के ऊपर छोटू खान और शाहरुख हुसैन ने पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी, तो वहाँ की सरकार, वहाँ का न्यायतंत्र, कुछ इस्लामिस्ट पत्रकार और सरियावादी दानववादी कार्यकर्ता किस तरह से व्यवहार कर रहे थे और मियाँ लॉर्डों का किस तरह से व्यवहार था इस समय दरमियान देश के अनेक मुद्दों पर, अलग-अलग जगहों पर। तो <clears throat> जब अंकिता सींग की घटना, अंकिता के सिंह के साथ में अपराध कर दिया, तो सबसे पहले डीएसपी नूर मोहम्मद का नाम आता है। उसने इस मामले को व्यक्तिगत मामला बताने का प्रयास किया। उसी का स्टेटमेंट था कि दोनों परिचित थे और आपसी अदावत में शाहरुख हुसैन ने अंकिता के ऊपर आग लगा, पेट्रोल डालकर आग लगा दी। ये, ये वही नूर मोहम्मद है जिसने संविधान की शपथ ली थी, पर संविधान की शपथ लेने के बाद में जब सामने मुस्लिम आरोपी दिखा, अपराधी दिखा, तो उसने संविधान को साइड में करके ला इलाहा इल्लल्लाह की शपथ के आधार पर काम करना जरूरी समझा और उसने शाहरुख को बचाने के लिए अपने प्रयास तेज कर दिए, वो भी संवैधानिक और कानूनी तौर पर। डीएसपी नूर मोहम्मद फर्स्ट क्रिमिनल है। झारखंड सरकार ने क्या किया, हेमंत सोरेन सरकार उस वक्त और अभी तक, मैं एक थर्ड सितंबर को वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी तक अपने विधायकों को, अपनी सरकारों को बचाने के लिए अलग-अलग राज्य में जा रही है, दारू चिकन मुर्गा पार्टी कर रही है, बिरयानी बीफ पार्टी कर रही है। पर आप एक चीज़ देख लीजिए, कोई भी सेक्युलर कोई भी सरियावादी, कोई भी इस्लामवादी कार्यकर्ता अंकिता के घर पर नहीं गया। कारण वो हिंदू थी। कारण दूसरा, उसका आरोपी, उसका अपराधी, यहाँ पे आरोपी अब शब्द कहना एक अपने आप में ही बायस है, एक अपराध को गंभीरता को कम करने का एक प्रयास है। मैं अब उसको अपराधी ही कहूँगा। अब अंकिता का अपराधी मुस्लिम है और सेक्युलर, लिबरल, कामपंथी कभी भी अपने कोर वोट बैंक यानी इस्लामिस्टों को नाराज़ नहीं करेंगे। वो भले अपनी नज़रों के सामने हिंदू बहन बेटियों के बलात्कार का आनंद लेंगे, हिंदू जनसंहारों का मज़ा लेंगे, पर अपने इस्लामिस्ट वोटरों को कभी कुछ नहीं कहेंगे, बल्कि उनको बचाएंगे। झारखंड सरकार ने सबसे पहले प्रयास किया कि अंकिता को मेडिकल ट्रीटमेंट ना मिले। वहीं पे रिम्स में जिस अस्पताल की मीडिया के न्यूज़ मीडिया के माध्यमों से ऐसा सुनने के आया कि उस रिम्स के अस्पताल की परिस्थिति या वहाँ की जो सुविधाएं थी वो कम थी और उसके कारण अंकिता को बचा नहीं जा सका। यदि ये चाहते अंकिता को बचाने के लिए तो दूसरे राज्य में अच्छे अस्पताल में, सरकारी अस्पताल में शिफ्ट करवा सकते थे। इन लोगों ने ये प्लान किया कि अंकिता कैसे भी करके मर जाए, उसका, उसकी मौत हो जाए, तो उससे शाहरुख को बचाने छुड़ाने में एक कानूनी थोड़ी या तो एक राजनीतिक मदद मिलेगी और अपना वोट बैंक इंटैक्ट रहेगा, जो इस्लामिस्टों का वोट बैंक है। तो झारखंड सरकार ने उसको कोई खास सुविधाएं प्रदान नहीं करवाई और 23 और 29 अगस्त के बीच में 6 दिन वो मौत से लड़ती रही और बाद में 29 अगस्त को उसकी मृत्यु हो गई। ये झारखंड सरकार उस वक्त मदद करने की जगह अपनी सरकार को बचाने के लिए अपने विधायकों के साथ में मौज मस्ती, मनोरंजन और घूमने फिरने में व्यस्त था। पूरा झारखंड जो सरकारी का जो डिपार्टमेंट है वो इसी चीज़ में लगा रहा। उसके बाद में आता है सरियावादी, दानववादी कार्यकर्ताओं का नंबर। इन लोगों ने प्रयास किया कि अंकिता की हत्या राष्ट्रीय मुद्दा ना बने, तो इंडिया टुडे ने दो, अपने दो बजे के आर्टिकल में, 29 अगस्त के दो बजे के आर्टिकल में शाहरुख हुसैन की जगह उस अपराधी का नाम अभिषेक के नाम से प्रकाशित किया और कुछ घंटों के बाद में उसका नाम सुधार दिया। दूसरा, न्यूज़ फॉर नेशन के एक इस्लामिस्ट पत्रकार ने, जिसका नाम सिबाब अख्तर है, उसने कहा कि जला जला जलाना, जला जला जवल चलता ही रहता है, यानी लड़कियां तो जलाई, जलानी चलता ही रहता है, उसे गंभीरता से नहीं लेना चाहिए। ये सिमाब अख्तर का पोस्ट है, ट्वीट है। लुटियंस मीडिया ने इसे अपने फ्रंट पेज पर, सेकंड पेज पर छापा नहीं। सेक्युलर इस्लामिस्ट, कामपंथी, लिबरल राजनीतिक लोगों ने क्या किया, जो वाड्राइन, जो हमारा देश का पप्पू हर बीजेपी राज्य में होने वाले जघन्य अपराधों में हिंदू मुस्लिम ढूंढता रहता है, जहां सिर्फ पीड़ित मुस्लिम होना चाहिए या तो पीड़ित वो वर्ग से होना चाहिए जिसके कारण हिंदुओं में विभाजन किया जा सके, जैसे हाथरस की घटना में वहाँ पे इस्लामिस्ट भी पहुँचे थे हाथरस की घटना में, पर सेम डे बलरामपुर की घटना में किसी ने कुछ नहीं बोला, क्योंकि वहाँ पे एक मुस्लिम ने एक हिंदू लड़की के ऊपर बलात्कार किया, पत्थरों से कूट कूट कर उसकी जान ले ली, हत्या कर दी। पर सारा का सारा लिबरल, सेक्युलर, कामपंथी और इस्लामिस्ट गिरोह, जिसमें राजनीतिक गिद्ध भी शामिल थे, जैसे केजरीवाल टाइप के, उसकी पार्टी के, ढोंगरेस के, हमारे वाड्राइन, पप्पू, और यहाँ तक कि हमारी बार माता भी बोल पड़ी कि देखो हिंदू दलित, दलितों के साथ में स्वर्ण हिंदू अत्याचार करते हैं। क्या ये लोग झारखंड में जिस तरह से पिछले तीन चार साल से देखते आ रहे हैं कि आदिवासी, हिंदू, ईसाई लड़कियों, महिलाओं, बच्चियों के साथ में मुस्लिम लव जिहाद कर रहे हैं, रेप जिहाद कर रहे हैं, उनको अपने जाल में फंसाते हैं, उनके द्वारा अन्य लड़कियों को अपने हवस के जाल में फंसाते हैं, उनके साथ में देह व्यवहार व्यापार करवाते हैं, नशे का ट्रैफिकिंग करवाते हैं, मानव तस्करी करते हैं। और जब वो लड़कियां इस जाल में से छूटने की कोशिश करती हैं, छूट जाती हैं, निकल जाती हैं, तो उनकी क्रूरतापूर्वक हत्या करके उनकी लाशों को खाड़ियों में फेंक दिया जाता है, जंगल में फेंक दिया जाता है, गड़ा दिया जाता है। यहाँ तक कि कुछ किस्सों में ऐसा मेरा सोर्स का कहना है कि कई बार लड़कियों के जिस्म के बाहरी हिस्से खाने में पकाकर लोगों को बेच दिया जाता है और आंतरिक हिस्से मानव अंगों की तस्करी वाले सिंडिकेट को बेच दिया जाता है। ये अब पुलिस वालों को पता होगा कि लाशें किस हालत में मिलती हैं और उनके कौन-कौन से हिस्से गायब हैं, क्योंकि ये सारा मीडिया में नहीं आता है। ये इस, ये हमारे राजनीतिक गिरोह की इस केस में ये भूमिका रही थी कि उन लोगों ने प्रयास किया कि मीडिया राष्ट्रीय मुद्दा ना बने, पर अफसोस से राष्ट्रीय मुद्दा बना। ट्वीट हुए, पर हिंदुओं की कमी ये रही, इसे और ज्वलंत मुद्दा नहीं बना पाए। इन लोगों ने एक सामान्य घटना अपराध समझकर इसको छोड़ दिया तीन चार दिन के अंदर। यही वजह है कि हमारे भारत में 2014 के बाद में हर हफ्ते, हर महीने, हर साल किसी ना किसी अंकिता, किसी ना किसी अंकित सक्सेना, ध्रुव राठी और ध्रुव रागी की और ध्रुव त्यागी की क्रूरतापूर्वक हत्या की जाती है। या दिल्ली में जैसा हुआ था, एक पड़ोसी मुस्लिम ने दूसरे हिंदू मुस्लिम को सत्ताईस टुकड़े किए थे सामान्य झगड़े में, और उसकी मीडिया में कभी खबर नहीं बनी। पर यही उल्टा होता तो यूएन तक, यहाँ तक कि बिडेन, इल्हान ओमर और <laughs> यहाँ तक कि अलकायदा जैसे इस्लामिक सामाजिक संगठन, लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद, आईएसआईएस जैसे मानवाधिकार संगठनों की तरफ से भी इन घटनाओं का उल्लेख हो जाता। ये हमारे हिंदुओं की कमी भी है। अब आता है मियाँ सेक्युलर संवैधानिक व्यवस्था में बैठे मियाँ लॉर्डों और इस्लामिक अधिकारियों यानी जिहादियों की भूमिका के बारे में। नूर मोहम्मद ने कह दिया कि लड़की 19 साल की थी, जबकि उसका स्टेटमेंट था कि वो अभी बारहवीं में पढ़ रही है, यानी वो लगभग 16 साल की थी। नंबर एक, उसके ऊपर पॉक्सो एक्ट की धाराएं ना लगे, उसका प्रयास डीएसपी नूर मोहम्मद ने किया। उसी ने यही अफवाह फैलाई कि दोनों व्यक्तिगत तौर पर परिचित थे। तो इस लिहाज से देखा जाए तो पॉक्सो एक्ट कैंसिल कर देना चाहिए।
इस हिसाब से देखा जाए तो दहेज का जो कानून है, दहेज विरोधी जो कानून है, वो भी कैंसिल कर देना चाहिए और हिंदुओं को अपने ही घर में दहेज के नाम पर महिलाओं को जलाने का अधिकार मिल जाना चाहिए, क्योंकि दोनों की शादी हो चुकी है। वहाँ परिचित थे इसलिए शाहरुख ने अंकिता को जला दिया, तो यहाँ पे शादी हो चुकी है तो सुमन और सुमन और संगीत दोनों की जब यदि शादी हो जाती है, दहेज के कारण दोनों के विवाद होता है, तो संगीत को अधिकार मिल जाता है इस्लामिस्टों की नज़र में उसके ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगा दे। एक तर्क है इस्लामिस्टों के कि वो ये देखिए आपके किस तरह से ये लोग अपराधों को जायज़ ठहराते हैं और ख़ास करके हिंदुओं के ख़िलाफ़। ये हिंदुओं के ख़िलाफ़ अपराधों को जायज़ ठहराने के लिए लोग कितने प्रयास करते हैं। एक संविधान की शपथ लेते हैं और काम करते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे के हिसाब से। ये हिंदुओं की दूसरी गलती है। तीसरी गलती मियाँ लॉर्डों की। इस समय दरमियान कुछ मियाँ लॉर्डों के जजमेंट आए, फरमान आए। नंबर एक कि यदि नाबालिग है और वो सहमति से सेक्स संबंध बनाता है तो उसमें आधार कार्ड, पान कार्ड जांच करने की ज़रूरत नहीं है। वाह मियाँ लॉर्ड, आप ज़रा ये भी कह दो कहीं कि पॉस्को एक्ट रद्द कर दो। <laughs> दूसरी चीज़, या तो ऐसा कर दीजिए कि मियाँ लॉर्डों को क्या देना चाहिए कि पॉस्को एक्ट की धाराओं के अंतर्गत मुस्लिमों पर कोई भी मुकदमा दायर नहीं करना चाहिए। दूसरा मुकदमा एक ऐसा था और मियाँ लॉर्ड का जजमेंट ऐसा था, उसमें महिला जजमेंट, महिला मियाँ लॉर्ड ने, बराबर, या खातून या मोमिन लॉर्ड, मियाँ लॉर्ड ने ऐसा कह सकते हैं कि उसने कहा था कि शरीर स्किन टू स्किन यानी चमड़, त्वचा से त्वचा का यदि संपर्क ना हो तो उसे दुष्कर्म या यौन अपराध के उसे श्रेणी में नहीं डाला जा सकता है। कल मैडम एक बात सोचिए, कोई कॉन्डोम पहन के बलात्कार कर दे तो उसको क्या कहेंगे? या ग्लव्स पहनकर सार्वजनिक स्थान पर किसी लड़की के स्तन को स्तन मर्दन करने लगे तो कैसा रहेगा? ये हमारे मियाँ लॉर्डों की सोच है। जब अपराधी या तो हिंदू विभाजन का जरिया बन जाए या तो अपराधी टोपी दाढ़ी पहनने वाला मोहम्मद रसूल हो, बराबर। हमारे एक मियाँ लॉर्ड ने जजमेंट दिया कि यदि बच्ची के गुप्तांगों में अपराधी ने अपने शरीर के किसी भी गुप्तांग का प्रवेश ना कर रहा है तो उसे बलात्कार नहीं कह सकते।
ये हमारे मियाँ लॉर्डों की सेक्युलर सोच के कारण जो इस्लामिक फतवे आते हैं सरिया कोर्टों की तरफ से, वो हमारी सरकार को नाक रगड़ कर मानने पड़ते हैं। अब बात करते हैं अंकिता के केस में किस तरह से हिंदुओं ने भी अपनी गलतियां दोहराई। वो इस मुद्दे को, इस अपराध को भूल जाते हैं, इसे ये कह के छोड़, छुड़वा देते हैं या भूलने को कह देते हैं कि इससे भारत की आंतरिक सुरक्षा के ऊपर खतरा पैदा हो जाएगा, दंगे हो जाएंगे। आप ऐसे डरते रहेंगे, वो डराते रहेंगे, आपको वो भारत से नाम शेष कर देंगे, जैसे पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, कश्मीर से हिंदू नाम शेष हो रहे हैं। बीजेपी की गलती हिंदुओं के समर्थन में उसे आवाज़ उठाने में ऐसा लगता है कि इससे कम्युनल हार्मनी या उसके ऊपर हिंदूवादी एजेंडा आगे बढ़ाने का धब्बा लग जाएगा। बीजेपी को हमेशा अपनी हिंदूवादी विचारधारा को पकड़ के रखना चाहिए। उनको बोलना चाहिए, यदि तुम इस्लामवादी एजेंडा चलाते तो हम हिंदूवादी एजेंडा चलाते हैं जो इंसानियत और भारत के फेवर में है, जबकि इस्लामवादी एजेंडा हिंदुओं, भारत और इंसानियत के फेवर में नहीं है। पर बीजेपी वहाँ पे भी गलती करती है। हमारे मोदी साहब ने नारा दिया, सबका साथ सबका विकास, ठीक है। मोदी साहब एक कदम आगे चले, सबका विश्वास। आप कभी भी हैवानों का, शैतानों का विश्वास नहीं जीत सकते। मोदी जी को ये बात फिर से याद दिला देता हूँ, हमारी बहन बेटियाँ अपनी जान और इज्जत गंवा रही हैं। हमें जलील किया जाता है कि हम तुम्हारी बहन बेटियों को इस्तेमाल करके फेंक देते हैं, तुम्हारी बहन बेटियों को हमारे बिस्तर की गर्मी से होके गुजरना पड़ता है। ये ऐसे स्टेटमेंट इस्लामवादी देते हैं। इनके ऊपर आप संवैधानिक तरीके से कभी भी एक्शन नहीं ले पाएंगे। और जो गिरोह असंवैधानिक काम करता है तो उसके ऊपर असंवैधानिक एक्शन ज़रूरी है। ये ऐसा मेरा मानना भी है और ऐसा करना भी चाहिए। जब कश्मीर में मस्जिदों से खुलेआम लाउड स्पीकरों के द्वारा जज फतवे जारी होते हैं, अनाउंसमेंट की जाती हैं कि हिंदू यहाँ से निकल जाओ, अपनी बीवियों, बहन बेटियों, महिलाओं को छोड़कर, तो आप ऐसे गिरोह को, जहां कोई ये बताने को तैयार नहीं है कि किसने एक अपराध किया है, करवाया है, कौन इसमें शामिल है, तो पूरे के पूरे गिरोह को, समाज को एक आपराधिक गिरोह समाज के ऊपर, उसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। ये हमारी सरकार नहीं कर पाई। हमारी सरकार थोड़ा डरती है। अब हमारे जो मियाँ लॉर्ड हैं, संवैधानिक व्यवस्था, कानूनी व्यवस्था में बैठकर जो इस्लामिस्ट जिहादी का संविधान का इस्तेमाल करके इस्लामिक अपराधों को बचाते हैं, अपराधियों को बचाते हैं, इस्लामिक जिहाद को आगे बढ़ाते हैं, उसको फंडिंग करने में मदद करते हैं, उनको तुरंत सस्पेंड करो। उन्होंने जितने साल पैसा लिया है सरकार से, वो सारा वापस लेना चाहिए माए ब्याज के। उनके ऊपर एनएसए, यूएपीए के केस धाराएं लगाकर केस करने चाहिए। और मैं तो ऐसा मानता हूँ, ऐसे कानून लाने चाहिए, खास करके इस्लामिस्टों को ध्यान में रख के, कि जहाँ एनकाउंटर एक कानूनी ज़रूरत हो और एनकाउंटर अपराध ना माना जाए। इस्लामिस्टों के लिए ऐसा ही करना चाहिए, जहाँ तक मैं मानता हूँ, क्योंकि जो लोग बातों से नहीं मानते, सम, आ, अपने आप से शर्माते नहीं हैं, अपराध बोध नहीं मानते जिन चीज़ों को करने में, जिनको आप कानून से नहीं डरा सकते, जिनको लाठी लकड़ी से नहीं डरा सकते, उनके ऊपर आप मूसल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक। अब उसके बाद में आती है चीज़ कि हमारी जो सेक्युलरवादी सरकारें हैं उनकी भूमिका क्या रहती है ऐसे केसों में। तो उनकी भूमिका यही रहती है कि किस तरह से हिंदू पीड़ित को अपराधी या उस इस्लामिक अपराधी के संपर्क में रहने वाला, सानिध्य में रहने वाला या उसके रिलेशन में रहने वाला कैसे साबित किया जाए और अपराध की गंभीरता को घटाया जाए, ताकि अन्य हिंदू उस अपराध में फिर से ट्रैप हो जाएं। ये हमारी सेक्युलरवादी जो लॉबी है, जो संगठन है, गिरोह है, ये उसकी हमेशा मानसिकता कार्यप्रणाली रहती है। और अभी न्यूज़ ऐसी है कि एक और मुस्लिम ने, एक झारखंड की बात है, एक मुस्लिम अपराधी ने एक आदिवासी लड़की को, जो कि हिंदू ही है, उसके साथ में बलात्कार किया और उसकी लाश को पेड़ के ऊपर लटका दिया। आपको यदि याद आता हो तो जब इस्लामिस्ट भारत में हमले करते थे तो वो किसी भी निर्दोष हिंदू का कत्ल करते थे, पेड़ों पे लटका देते थे, महिला का बलात्कार करते थे तो पेड़ों पे लटका देते थे। अंग्रेज़ों ने भी वही किया था, पर वो सिर्फ उन लोगों की हत्याएं गोली मरवा कर पेड़ों पे लटका देते थे जो अंग्रेज शासन व्यवस्था के खिलाफ बगावत करते थे। वो उन लोगों ने रेप जैसे अपराध नहीं किए खुलकर, अंदर चलते रहे होंगे, ये मैं नहीं कहता हूँ उन लोगों ने भी कुछ किया नहीं होगा, पर मुस्लिमों ने यही किया था। अखिलेश के राज में 2013-12 में हिंदू लड़कियों के साथ में दुष्कर्म करके, ये मायावती के टाइम पे भी होता था, मायावती खुद को दलित बताती है तो, तो उस टाइम पे भी उनके ही वर्ग की हिंदू लड़कियों को मुस्लिम रेप करते थे, धमकाते थे। समाधान करने, सुलह करवाने के लिए अम, मुस्लिम जो का इंस्पेक्टर रहे हों, एसीपी हों, डीसीपी हों, या हवलदार रहे हों, या जज रहे हों, मजिस्ट्रेट रहे हों, वो सब धमकाते थे हिंदू पीड़ित पक्ष को कि आप समाधान कर लो, आप कहाँ तक लड़ोगे, आपके पास पैसा नहीं है, आपका घर बिक जाएगा, आपको आर्थिक समस्या आ जाएगी, हो सकता है सामने वाला गुस्से में आके आपके घर के दूसरे लोगों को कुछ हानि पहुंचा दे, कुछ नुकसान पहुंचा दे, या ऐसा ही घटना आपकी दूसरे, आपके घर की परिवार की दूसरी महिलाओं के साथ में कर दे। और इसी वजह से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार को लोग लेके आए। झारखंड में भी वही हो रहा है। और हिंदुओं को मैं फिर से एक बात कहता हूँ, बीजेपी को आप सत्ता से बाहर निकालोगे तो आप इस देश से बाहर निकल जाओगे, ये बात याद रखना। और मेरी बात गलत साबित ऐसा लगता हो, गलत साबित हो सकती है, या मैं शायद एक्स्ट्रा बोल रहा हूँ, तो आप कश्मीर में देख लो, बंगाल में देख लो, आप केरल में देख लो, और किसी भी नॉन बीजेपी स्टेट में देख लो कि किस तरह से हिंदुओं के खिलाफ थानों में, गली मोहल्लों में, उनके ही घरों में इस्लामिस्ट किस तरह से अपराध कर रहे हैं, जाति अपराध कर रहे हैं, ताकि, और ख़ास करके वो लोग बलात्कार जैसे ही अपराध करते हैं ताकि हिंदुओं को जलील किया जा सके कि आपकी लड़कियों को, महिलाओं को तो हम जब चाहे उठा लेते हैं, उनके साथ बलात्कार करके नोच के फेंक देते हैं, और आपका, तुम्हारा संविधान, तुम्हारा कानून, तुम्हारी सरकार हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाती। और ना हो तो आप कहीं पे भी सोशल मीडिया पे ऐसे इस्लामिस्टों के वीडियो आपको मिल जाएंगे। इसलिए हिंदुओं फिर से वही गलती मत करना जैसा आम आदमी पार्टी को दिल्ली में लाके हिंदुओं ने किया, मार खाए, अपनी बहन बेटियों के कपड़े फड़वाए दंगाइयों से, मुस्लिम दंगाइयों से। आयतुल अब, जो आम आदमी पार्टी का एमएलए है, जो मुस्लिम एमएलए है, उसने दंगे स्पॉन्सर करवाए, वो हिंदुओं को आए दिन जेनोसाइड की धमकी देता है। आप ओवैसी, जो मवेशी है हमारा भारत का मवेशी, उसके भाई के, उसकी पार्टी के, तेलंगाना के कांग्रेस पार्टी के जो मुस्लिम नेता हैं, मुस्लिम कार्यकर्ता हैं, उनके बयान सुन लीजिए टी राजा के केस के संदर्भ में, जो मेरे सोशल, जो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी पोस्ट करूँ, करूँगा मैं, वो आप सुन लीजिए। ये आपको आपके ही घर में घुस के जनसंहार करने, बलात्कार करने की बातें और मंसूबे पाल के रखे हैं, बातें कर रहे हैं। आप सोते रहोगे, आपके साथ में यही होगा। इसलिए सरकारों को बदलो, बीजेपी को लाओ, महंगाई और बेरोजगारी की चिंता मत करो। और ये हिंदुओं का सिर्फ ठेका नहीं है कि जीडीपी हिंदू बढ़ाए और मुसलमान मज़े करे, बच्चे कंट्रोल हिंदू करे, मुसलमान सत्रह बच्चे पैदा करे, हिंदू कानून का पालन करे, मुस्लिम शरिया का पालन करे, हिंदू अपने भगवान का अपमान सहन करे और मुस्लिम किसी भी बलात्कारी के समर्थन में तुम्हारा घर फूंकने आ जाए, तुम्हारी हत्या करने आ जाए, हत्या करके चला भी जाए, भाग भी जाए, वो नहीं करना चाहिए। इसलिए हिंदुओं, तुम्हारे पास में विकल्प है, एक बीजेपी को लाते रहो, दूसरा विकल्प है बीजेपी के ऊपर दबाव बनाओ, ऐसे कानून लाओ और बीजेपी के ऊपर दबाव बनाओ कि ऐसे मियाँ लड़ो और ऐसे इस्लामिस्ट सरकारी अधिकारियों, सेक्युलर सरकारी अधिकारियों को लात मार के निकाले, वरना आपका सिस्टम आपके खिलाफ काम करेगा। तो एक और डायरेक्ट एक्शन डे भारत में होगा और वो भी गैर मुस गैर बीजेपी राज्य में होगा, क्योंकि डायरेक्ट एक्शन डे में ऐसा ही हुआ था। वहाँ के सरकारी अधिकारी थे, उन लोगों को पता था एक एक्शन होने वाला है और हिंदुओं का जनसंहार होने वाला है, पर फिर भी उन लोगों ने कुछ नहीं किया और उसका परिणाम ये हुआ, कहते हैं कि लगभग 25 से तीस हज़ार हिंदुओं की हत्याएं की गईं, हज़ारों हिंदू लड़कियों और महिलाओं के साथ में बलात्कार किए गए, उनकी लाशों को, नग्न लाशों को प्रदर्शन के लिए मुस्लिमों ने अपनी मीट की दुकानों पर सजा के रखा और उस पर लिखा भी था कि ये हिंदुओं की महिलाओं की लाशें हैं और इनके शरीर का और खून का स्वाद भी अच्छा नहीं है। चलो जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कुछ नहीं कर सकते तो राजनीतिक जागरूकता लाओ हिंदुओं, वरना आपके साथ में कुछ अच्छा नहीं होने वाला है। धन्यवाद।